किस राशि का स्वामी यानी कि देवता कौन है, यानी आपका भविष्य कैसा होगा ये कैसे जाने। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ज्योतिष सीखे यानी LEARN ASTROLOGY के इस चौथे वीडियो में। और आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि किस राशि का स्वामी कौन होता है, यानी कि किस राशि के देवता कौन है और किस राशि वाले का भविष्य कैसा होगा, ये किस बातों पर में डिपेंड करता है। आखिर राशि और स्वामी से इसका क्या लेना देना है, आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे एक निवेदन है कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को नहीं पढ़ा है तो वो आप पढ़ लो, क्योंकि वो आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो आइए दोस्तों, आपको बताता हूं कि कौन से राशि का स्वामी कौन है। जैसे कि पहला जो है मैं बताऊंगा मेष, मेष राशि। मेष राशि और वृश्चिक राशि, इस दोनों का स्वामी मंगल है। मेष राशि और वृश्चिक राशि, इस दोनों का स्वामी मंगल है। यानी मेष राशि और वृश्चिक राशि के जो जातक होंगे उनका स्वभाव कैसा होगा ये मैं आपको बाद में बताता हूँ। उसके बाद वृष राशि और तुला राशि, इस दोनों राशि का स्वामी शुक्र है। वृष राशि और तुला राशि, इस दोनों का स्वामी शुक्र है। अब आता है वृष राशि और तुला राशि हो गया। अब है मिथुन राशि और कन्या राशि, इस दोनों का स्वामी बुध है। मिथुन राशि और कन्या राशि का स्वामी बुध है। अब बात आती है कर्क राशि की। कर्क राशि का जो स्वामी है वो चंद्रमा है। अब बात आती है सिंह राशि की, तो सिंह राशि का जो स्वामी है वो सूर्य है, सूर्य यानी कि रवि। अब बात आती है धनु राशि की। धनु राशि और मीन राशि, इस दोनों राशि का जो स्वामी है धनु राशि और मीन राशि, इस दोनों का जो स्वामी है वो गुरु है यानी बृहस्पति है। अब बात आती है मकर राशि की, और मकर राशि के साथ साथ कुंभ राशि की। मकर राशि और कुंभ राशि का जो दोनों का स्वामी है ये शनि है। आखिर अभी तक आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा कि आखिर ये क्या बता रहा है, क्या स्वामी क्या राशि, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा, मगर आपको समझ में आना चाहिए। अगर आप ASTROLOGY में यानी कि ज्योतिष शास्त्र में विश्वास रखते हो और यकीन रखते हो तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि आखिर राशि और स्वामी का इसका क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि आपकी जो राशि है और उसके जो स्वामी हैं यानी उसके जो देव हैं, तो आपका जो स्वभाव होगा वो आपके स्वामी जैसा होगा, यानी आपके राशि के स्वामी जैसा होगा। जैसा उस राशि का फ्यूचर उस स्वामी का फ्यूचर होगा। सपोज that मान लो कि मेष, मेष और वृश्चिक इस दोनों का स्वामी है, इस दोनों का स्वामी है मंगल। तो अब आपको ये पता करना होगा कि आखिर मंगल का स्वभाव कैसा होता है, मंगल की जब ग्रह दशा चलती रहती है तब क्या होता है, और मंगल के बारे में जितनी भी बातें आप पता करोगे वो सारी बातें आप में मैच कर जाएगी, यानी कि वो सारी बातें आपके अंदर भी आएंगी। मंगल कैसा है नहीं है, ये सारी बातें आप जब पता कर लोगे तो आप समझ जाओगे कि इस राशि के जो लोग हैं वो कैसे होंगे। आखिर अब आप ये कैसे पता करोगे कि ये जो ग्रह है, ये जो राशि है और राशि के जो स्वामी हैं वो कैसे होते हैं? तो इसके लिए आपको इंतज़ार करना होगा। मैं अगले वीडियो में बताऊंगा कि ये जो राशि है उसके स्वामी जो हैं उनका स्वभाव कैसा है, और जैसा उनका स्वभाव होगा, जैन का जैसा उनका चरित्र होगा, वैसा ही आपका भविष्य होगा, वैसा ही आपका भी स्वभाव होगा। तो ये था LEARN ASTROLOGY यानी ज्योतिष सीखें का चौथा वीडियो। आपको पांचवें वीडियो में ये बातें समझ में आएंगी कि राशि और स्वामी का क्या मतलब हुआ। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जो लोग ज्योतिष में इंटरेस्ट रखते हैं, सीखना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो ज़रूर कुछ ना कुछ कारगर रही होगी, बेनिफिशियल रही होगी और लाभदायक रही होगी, और उनको ये वीडियो पसंद भी आया होगा। जो लोग वाकई में ज्योतिष को समझते होंगे उनको, जो लोग ज्योतिष को नहीं समझते हैं, नहीं जानते हैं, उनको ये वीडियो समझ में भी बहुत कम ही आया होगा। अगर आपने अभी तक इस चौथे पार्ट से पहले वाले जितने भी वीडियो हैं उन सभी को नहीं देखा है तो आप उन चारों तीनों वीडियो को देख लो इससे पहले वाले को, तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगी दोस्तों, और तभी आप ज्योतिष अच्छे से सीख पाओगे। तो चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।